हेलो स्टुदेंट्स, वेलकम तुहमाजी क्लासेज। हमारे चेप्टें 2 चल रहा था बेटा एंड गामा फंक्शन, कोश्य नंबर सेमन था, कोश्य नंबर सेक्स तक हम कर चुक है। ठीज कोश्य नंबर सेमन करते हैं। कुछ नंबर सेवंथ, गामा फंक्शन, प्रोव करना हैं, जीरो तो फॉन, लोग वन बैवाई कि पावर अड माइन दीवाई है। तो इसको सॉल करेंगे, टेकिंग राइट राइंड साइट, जीरो तो फॉन लोग य पावर अड़ अड दीवाई हैं। पूट करेंगे लॉग 1 by y is equal to z 1 by y is equal to e z तो y is equal to e minus z d y is equal to minus e minus z d z अब y 0 हुआ तो ये लॉग क्यों होजगा वान अपन 0 infinity log infinity infinity बतब z infinity होगा और अगर y बन हुआ तो log 1 होजएगा log 1 क्या हो तो 0 तो अब हमारे पास limit है 0 to 1 log 1 by y कि power n minus 1 d y है तो अगर 0 है तो infinity और 1 है तो 0 और log 1 by y z कि power n minus 1 और d y कि minus e minus z d z है तो minus अगर हम interchange कर देते है limits को तो 0 to infinity हो जाएगा यही माइनस z z कि power n minus 1 d z तो यह क्या बनके गामा of n तो इस इंप्लाइज गामा of n किसके को लागे 0 to 1 log यह गामा फंक्शन ही तो है 1 by y कि power n minus 1 d y यही हमने प्रोब करना था ठीक है अब इसका second part करते हैं 0 to 1 y कि power q minus 1 log 1 by y कि power p minus 1 d y प्रोब करने गामा of speed क्योंकि power p तो solve करते हैं तो आप क्या करेंगे इसमें सबसे पहले वोई log 1 by y को एक सेटी तो log 1 by y को put कर दो log 1 by y को x put कर देते हैं तो 1 by y is equals to e x y is equals to e minus of x log 1 देखो y अगर 1 आया y को 1 put करेंगे तो log 1 क्यों जेगा 0 और अगर y को 0 put करेंगे तो log infinity x को आजगा infinity ठीक है तो अभी हमारे पास limit क्या थी 0 to 1 by क्यों minus 1 log 1 by by p minus 1 dy तो यह हो जाएगे हमारे जब 0 है तो infinity और जब 1 है तो 0 0 है तो infinity तो नीचे infinity आजएगा 0 और y क्या हो जाएगा a की पावर minus x के हो minus 1 और यह x की पावर p minus 1 और dy की value क्या है minus e minus x dx तो यह minus तो बाले change कर जाते है 0 to infinity हो जाएगा a minus x और e minus x के हो minus plus हो जाएगा x पावर p minus 1 dx ठीक है तो यह क्या हो जाएगा 0 to infinity e minus x क्यूव प्लास x minus x c पावर p minus 1 dx 6 तो 0 to infinity e minus of x क्यूव ठीक है अब पूट करेंगे x क्यूव is equals to t तो x dq अब हमने क्या कर रहे है derivative तो क्या हो dx is equals to dk x 0 तो t0 x infinity तो t infinity ठीक है तो अब इसको पूट करते हैं वैल्योस को इंटेगर 0 to infinity e minus t x क्या है गा t y क्या हो प्लावर p minus 1 और dx क्या है गा d t y आग क्या हो तो 0 to infinity t क्या प्लावर p minus 1 e minus t और 1 upon क्या हो p minus 1 plus 1 dt तो यह तो आजाएगा 0 to infinity क्या हो की प्लावर p minus 1 minus 2 dt तो यह क्या बन गया गामा फंक्शन और गामा फंक्शन गामा पी बन गया तो यह था माफ पी क्या हो की पावर p यह हमने प्रोब करना था ठीक है तो कोशन नुबर 7th हो गया है हमारा नेक्स लेक्चर में हम कोशन नुबर 8 करेंगे थैंक्यू थैंक्यू